हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे channel career point education में। आज की क्लास में हम मध्य प्रदेश की मिट्टी के बारे में देखेंगे, किस क्षेत्र में किस कौन सी मिट्टी पाई जाती है, यानी Soils of Madhya Pradesh के बारे में बात करेंगे, उसका कितना परसेंटेज है, साथ ही साथ इससे रिलेटेड आज की क्लास से रिलेटेड जो एम सी क्यूज़ यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे उसको भी हम क्लास की लास्ट में सॉल्व करेंगे। तो चलिए, अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, bell icon प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोज़ की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं अपनी क्लास की ओर। तो सबसे पहले जैसा कि मैप में क्लियर हो पा रहा है कि सबसे ज़्यादा मात्रा में हमारे मध्य प्रदेश में कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो हम बता दें कि काली मिट्टी सबसे ज़्यादा पाई जाती है। उसके अलावा जलोढ़, मिश्रित, लाल पीली, लेटराइट, ये मिट्टियाँ भी कहीं कहीं क्षेत्रों पर पाई जाती हैं। तो क्वेश्चन क्या बनता है कि मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, तो हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा, केवल पाँच प्रकार की मिट्टी पाई जाती है मेनली। कौन कौन सी? काली मिट्टी, लाल पीली मिट्टी, जलोढ़, कछारी और मिश्रित मिट्टी। क्लियर, ये पांच प्रकार की मिट्टी हमारे मध्य प्रदेश में पाई जाती है। अगर हम परसेंटेज की बात करें तो काली मिट्टी लगभग फोर्टी सेवन परसेंटेज एरिया में पाई जाती है, लाल पीली मिट्टी थर्टी थ्री परसेंटेज में, जलोढ़ मिट्टी थ्री परसेंटेज में, और उसके अलावा कछारी मिश्रित मिट्टी भी कहीं कहीं पाई जाती है। क्लियर, चलिए देखते हैं एक एक मिट्टी के बारे में, हम यहाँ पे उसकी फीचर्स देख लेते हैं, किस क्षेत्र में पाई जाती है। ठीक, तो काली मिट्टी की अगर हम बात करें तो काली मिट्टी को ह्यूमस और रेगर, इन दो नामों से भी जाना जाता है। तो क्वेश्चन यहाँ से ही बनता है कि मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है, तो हमारा आंसर होगा काली मिट्टी। और इसे किस अन्य नामों से जाना जाता है, तो ह्यूमस अथवा रेगर नामों से भी जाना जाता है, ध्यान रखिएगा। और स्थानीय लोग इसे भर्री अथवा कन्हर भी कहते हैं। क्या? भर्री अथवा कन्हर, ये भुरभुरी मिट्टी होती है इसलिए इसको भर्री अथवा कन्हर भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है? काली मिट्टी ही है। अब जब हमने आपको दक्कन ट्रैप वाला एरिया पढ़ाया था या फिर दक्कन प्लेट्यू वाला एरिया पढ़ाया था, तो वहाँ पर बताया था कि उस क्षेत्र की जो चट्टानें हैं, मिट्टी हैं, तो मिट्टी कैसी? काली मिट्टी है। क्यों? क्योंकि वो किससे बनी हुई है? वो बसाल्ट चट्टान से बनी हुई है। ठीक, बसाल्ट चट्टान से बनने का मतलब क्या था कि वो जो था वोल्केनो से निर्मित हुई वहाँ पे चट्टानें हैं, तो वोल्केनो से जब निकली हुई है तो किस प्रकार की होगी? बसाल्ट चट्टान होगी। बसाल्ट होगी तो किस प्रकार की मिट्टी का फॉर्मेशन करेगी? वो ब्लैक सॉइल का फॉर्मेशन करेगी, काली मिट्टी का फॉर्मेशन करेगी। हमने बताया वहाँ क्लियर किया था। तो इसलिए दक्कन ट्रैप मालवा के पठार में बसाल्ट नामक आग्नेय चट्टानों से निर्मित यह लावा मिट्टी है। क्लियर। और अब उसका काला रंग जो होता है, मैं काली मिट्टी का जो काला रंग होता है किसके कारण होता है? वो लोहे की एक्सेस के कारण होता है, ठीक ना, उसकी अधिकता के कारण होता है। इसके अलावा चूने की उपस्थिति से आर्द्रता ग्रहण करने की उसमें क्षमता होती है, ठीक ना, ह्यूमिडिटी को भी एक्सेप्ट करता है। इसका पीएच मान कितना होता है? पीएच मान इससे एसिडिटी और इसके बेसिसिटी की पता चलता है। तो पीएच वैल्यू कितनी होती है? सेवन पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फाइव तक होता है, मतलब वन से लेकर सेवन तक एसिडिक होता है और सेवन टू फोर्टीन क्या होता है? बेसिक होता है या बेस होता है। क्लियर। तो पीएच वैल्यू कितनी है? Seven point five to eight point five होता है, अर्थात इसकी जो इसका नेचर कैसा होगा? इसका नेचर होगा बेसिक, ठीक ना।
क्षारीय होगा। काली मिट्टी प्रदेश के 510 लाख एकड़ क्षेत्रफल यानी कि लगभग 47 प्रतिशत में पाई जाती है। याद रखिएगा कितने परसेंटेज एरिया में, लगभग 45 क्षेत्र में एरिया में पाई जाती है। काली मिट्टी किसके लिए सर्वोत्तम होती है, यानी इसमें किसकी पैदावार की जाती है, तो कपास की खेती के लिए ये अच्छी होती है, ठीक ना। इसे बता चुका हूँ कि इसको रेगड़ मिट्टी भी कहते हैं। लोहा चूना की प्रचुरता और फास्फेट नाइट्रोजन जैव पदार्थों की कमी होती है। लोहा चूना की एवं की ज़्यादा मात्रा होती है, फास्फेट नाइट्रोजन एवं जो जैव पदार्थ हैं उनकी क्या होती है, इसमें कमी होती है। अगर हम बात करें इस मिट्टी को तो इसको तीन भागों में हम डिवाइड कर सकते हैं, गहरी काली, साधारण काली और छिछली काली मिट्टी। क्लियर। तो साधारण काली मिट्टी सबसे ज़्यादा क्षेत्र में पाई जाती है, लगभग थर्टी थ्री परसेंट में मालवा पठार क्षेत्र में पाई जाती है, ठीक। गहरी काली मिट्टी नर्मदा सोल मालवा सतपुड़ा क्षेत्र में पाई जाती है, यानी कि हमारे साउथ MP में क्या होता है, गहरी काली मिट्टी पाई जाती है। क्लियर। मालवा पठार की बात करें तो वहाँ पर साधारण काली मिट्टी पाई जाती है। इसके अलावा बैतूल छिंदवाड़ा तरफ और सिवनी क्षेत्र में छिछली काली मिट्टी पाई जाती है। तो अपने को क्या याद रखना है, अपने को याद रखना है कि काली मिट्टी कितने परसेंट एरिया में पाई जाती है, तो पाई जाती है लगभग फोर्टी सेवन परसेंटेज क्षेत्र में पाई जाती है। पीएच वैल्यू कितना होता है, सेवन पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फाइव होता है, यानी कि इसकी जो प्रकृति होती है, नेचर होता है, कैसा होता है, बेसिक होता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, लाल पीली मिट्टी। तो सबसे ज़्यादा क्षेत्र में पाई गई काली मिट्टी फोर्टी सेवन परसेंटेज में। फिर उसके बाद पाई जाती है कौन सी, लाल पीली मिट्टी, लगभग थर्टी थ्री प्रतिशत क्षेत्र में पाई जाती है। इससे क्वेश्चन बनता है, ठीक है, तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, पॉइंट इंपॉर्टेंट हो सकता है। दूसरी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली मिट्टी है, बुंदेलखंड के कुछ भाग बघेलखंड में पाई जाती है, ठीक है, बुंदेलखंड के कुछ भागों में और बघेलखंड क्षेत्र में पाई जाती है। विशेषकर मंडला, बालाघाट, सीधी और शहडोल जिले में लाल पीली मिट्टी पाई जाती है, ठीक ना। इसका जो फॉर्मेशन हुआ है वो आर्कियन, धारवाड़ अथवा गोंडवाना काल की चट्टानों के ऋतुक्षरण से हुआ है, यानी कि इसके जो फॉर्मेशन होता है लाल पीली मिट्टी का किस प्रकार की, आर्कियन, धारवाड़ और गोंडवाना काल की चट्टानों से हुआ है। इसके रंग का निर्धारण, जो लाल पीली मिट्टी का जो रंग होता है वह फेरिक ऑक्साइड के कारण होता है। क्लियर, फेरिक ऑक्साइड के कारण पीला रंग होता है। और लाल रंग की बात करें तो लाल रंग लोहे, लोहे के ऑक्सीकरण के कारण होता है, ठीक ना। आयरन के ऑक्सीडेशन से क्या होता है, लाल रंग होता है और पीला रंग फेरिक ऑक्साइड के मात्रा से होता है। अगर इसकी बात करें इसके पीएच वैल्यू की, तो पीएच वैल्यू कितना हो, 5.5 से 8.5 तक हो सकता है, यानी कि एसिडिक टू बेस इसका जो होता है पीएच वैल्यू होती है। इसकी नेचर कैसा होता है, एसिडिक टू बेस होता है। यह अम्लीय से क्षारीय होती है, ठीक। चावल की कृषि के लिए उपयुक्त होती है। क्वेश्चन आया हुआ है, लाल पीली मिट्टी में किस फसल की पैदावार ज़्यादा की जाती है, तो वहाँ पे ऑप्शन दे रखा था चावल की, ठीक। ह्यूमस और नाइट्रोजन, नाइट्रोजन की कमी मोस्टली जो होती है मिट्टी होती है उसमें क्या होता है, नाइट्रोजन की कमी ही होती है, ध्यान रखिएगा।
चलिए देखते हैं नेक्स्ट, जलोढ़ या कॉप मिट्टी। राज्य के उत्तर पश्चिमी जिलों, यानी कि हमारे जो मध्य प्रदेश का जो ऊपरी क्षेत्र है, ऊपरी वाला इधर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, वहाँ पर भिंड, मुरैना, शिवपुरी, ग्वालियर, भिंड, मुरैना, शिवपुरी, ग्वालियर क्षेत्र में पाई जाती है। क्लियर। इसे दोमट मिट्टी भी कहा जाता है, एलिवाइल या फिर दोमट मिट्टी भी कहते हैं। जलोढ़ मिट्टी का निर्माण बुंदेलखंड नीस के ऋतुक्षरण और चंबल नदी द्वारा निक्षेपित पदार्थों से। जलोढ़ मिट्टी है तो ये क्या हो जाएगा, नदियों के द्वारा बहा कर लाई गई मिट्टी होगी जलोढ़ मिट्टी, ठीक ना। और नाइट्रोजन, जैव तत्व और फास्फोरस की कमी, अभी हमने बताया था कि नाइट्रोजन कमी मोस्टली मिट्टी में होती है, तो नाइट्रोजन, जैव तत्व और फास्फोरस की कमी होती है। लगभग तीस लाख एकड़ क्षेत्र में पाई जाती है। पीएच वैल्यू याद रखिएगा सात से अधिक होता है, सात से अधिक होता है। तो इसकी इसका नेचर कैसा होगा, क्षारीय होगा, ठीक ना। ब्लैक सॉइल का बताया था seven point five to eight point five, वो भी क्षारीय प्रकृति की थी। उसके बाद में जलोढ़ मिट्टी भी क्षारीय होती है। और इसके पहले बताया था लाल पीली मिट्टी, तो उसका था five point five to eight point five. Clear. तो इसका नेचर कैसा होता है, उसका नेचर होता था एसिडिक टू बेसिक। जलोढ़ मिट्टी में बालू, शिल्ट, मृत्तिका का अनुपात, यानी बालू, शिल्ट और मिट्टी का अनुपात कितना होता है, फिफ्टी इस टू से nineteen point six is to twenty nine point four. Important ज़्यादा नहीं है, लेकिन आप पता होना चाहिए, ठीक ना, कौन कौन सी चीज़ें पाई जाती है इसमें, बालू, सिल्ट और मिट्टी पाई जाती है। जलोढ़ मिट्टी की किसके लिए उपज के लिए होती है, सरसों एवं गेहूं की फसल के लिए, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। काली मिट्टी कपास के लिए, लाल पीली मिट्टी चावल के लिए और जलोढ़ मिट्टी सरसों और गेहूं की फसल के लिए क्या होती है, उपयुक्त होती है। क्लियर है ना। जलोढ़ मिट्टी की उर्वरकता अधिक होती है। सबसे ज़्यादा जो अगर हम बोले उपजाऊ मिट्टी, तो सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी कौन सी होती है, जलोढ़ मिट्टी होती है। क्यों? क्योंकि यह नदियों के द्वारा बहा कर लाई जाती है, यानी कि विभिन्न प्रकार के इसमें जैव पदार्थ मिल जाते हैं, जिसके कारण इसकी उर्वरकता क्या होती है, अधिक हो जाती है। क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, कछारी मिट्टी। कछारी मिट्टी मुख्यतः नदियों द्वारा बहाकर मैदानी क्षेत्रों में बिछाई गई मिट्टी होती है, ठीक। मिट्टी मुख्यतः मध्य प्रदेश के उत्तरी भाग भिंड, मुरैना, श्योपुर आदि जिलों में पाई जाती है, ठीक ना। यही मिट्टी कछारी मिट्टी कहाँ पाई जाती है, भिंड, मुरैना, श्योपुर जिलों में पाई जाती है, यानी कि मध्य प्रदेश में जो हमारा ये एरिया है तो इसी क्षेत्र में पाई जाती है कौन सी, हमारी जलोढ़ अथवा कछारी मिट्टी, दोनों इसी क्षेत्र में पाई जाती है। इसके अलावा बात करते हैं मिश्रित मिट्टी की, तो इस मिट्टी में लाल पीली मिट्टी का मिश्रण पाया जाता है। मिश्रित मिट्टी इसलिए बोला गया क्योंकि इसमें कई मिट्टियों का मिश्रण पाया जाता है। बुंदेलखंड क्षेत्र में पाई जाती है। किस क्षेत्र में पाई जाती है? बुंदेलखंड क्षेत्र में पाई जाती है, यानी मध्य प्रदेश के इस क्षेत्र में पाई जाती है। इसमें मुख्यतः मोटे अनाज पैदा किए जाते हैं। मिश्रित मिट्टी में मोटे अनाज पैदा किए जाते हैं और इस मिट्टी में नाइट्रोजन, फास्फोरस, कार्बन पदार्थ की कमी होती है। जैसा कि हमने बताया नाइट्रोजन फास्फोरस की कमी मोस्टली मिट्टी में होती है, तो इसी प्रकार से मिश्रित मिट्टी में भी नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं कार्बनिक पदार्थों की कमी होती है। क्लियर। चलिए देखते हैं अब ये थी हमारी मिट्टी के बारे में। अब हम आज बात करेंगे इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो परीक्षा में आए हुए हैं या इससे अलावा कभी आ सकते हैं, तो उस क्वेश्चन को हम आगे देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन हैं। तो चलिए देखते हैं आज हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है। ठीक ना, ये क्वेश्चन आया हुआ है। मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? ऑप्शन देखा तीन, चार, पाँच अथवा छः। तो हमने अभी थोड़ी देर पहले बताया था मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, पाँच प्रकार की। तो इसका सही ऑप्शन होगा, आंसर होगा ऑप्शन सी।
चलिए देखते हैं नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? ठीक ना, कितने प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? पांच प्रकार की। सर्वाधिक मिट्टी कौन सी पाई जाती है? हमने बताया था काली मिट्टी 47% में पाई जाती है, ठीक, जलोढ़ मिट्टी 3% में पाई जाती है, और कछारी और मिश्रित मिट्टी जो होती है वो कहीं कहीं बहुत ही अल्प मात्रा में पाई जाती है, ठीक ना। तो सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी हमारी? काली मिट्टी। तो ऑप्शन इसका सही क्या होगा? Option A. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मध्य प्रदेश में कितने प्रतिशत भाग में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है? कितने प्रतिशत भाग में? अभी हमने बताया जलोढ़ मिट्टी कितने प्रतिशत भाग में पाई जाती है? तीन प्रतिशत भाग में पाई जाती है क्या जलोढ़ मिट्टी, ठीक है ना। लाल पीली मिट्टी पाई जाती है थर्टी थ्री प्रतिशत में या थर्टी फोर प्रतिशत में, ठीक ना। इसके अलावा फोर्टी सेवन परसेंट में क्या कौन सी मिट्टी पाई जाती है? फोर्टी सेवन परसेंट में पाई जाती है काली मिट्टी। तो जलोढ़ मिट्टी कितने प्रतिशत भागों में पाई जाती है? तीन प्रतिशत में। सही है ऑप्शन इसका होगा ऑप्शन सी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल पीली मिट्टी किस फसल के लिए आदर्श है, उपयुक्त होती है? लाल पीली मिट्टी हमने बताया था लाल पीली मिट्टी चावल के लिए, यानी कि चावल किससे बनता है? धान से बनता है। तो सही ऑप्शन क्या होगा? सी ऑप्शन होगा। काली मिट्टी कपास के लिए, ठीक ना। जलोढ़ मिट्टी हमने बताया था या फिर बोला था मिश्रित मिट्टी जो होती है मोटे अनाजों के लिए होती है, क्लियर। तो यहाँ पे लाल पीली मिट्टी किसके लिए? धान की फसल के लिए उपयुक्त होती है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जलोढ़ मिट्टी का पीएच मान कितना होता है? जलोढ़ मिट्टी का पीएच वैल्यू कितना होता है? तो अभी हमने बताया था कि सात से अधिक होता है पीएच वैल्यू, सात से ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि उसका जो नेचर है वो कैसा था? बेशी था, बेसिक था, यानी क्षारीय था। तो ऑप्शन दे रखा है सात से अधिक, सात से कम अथवा सात। तो हमारा ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन ए सही होगा, सात से अधिक होता है जलोढ़ मिट्टी का पीएच मान। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल पीली मिट्टी का लाल रंग किस कारण होता है? ठीक, लाल रंग किसके कारण बताया था हमने अभी थोड़ी देर पहले, आपने ध्यान दिया होगा हमारी क्लास में। ऑप्शन दे रखा है लोहे के ऑक्सीकरण के कारण, यानी ऑक्सीडेशन ऑफ आयरन, फेरिक ऑक्सीकरण ऑक्सीजन के कारण, ए और बी दोनों के कारण अथवा कोई नहीं। तो हमने बताया था लोहे के ऑक्सीकरण के कारण क्या होता है, उसका लाल रंग होता है, ठीक ना। फेरिक ऑक्सीजन के कारण क्या होता है, उसका क्या पीला रंग होता था। तो ऑप्शन ए सही होगा, लोहे के ऑक्सीकरण होगा। सॉरी ऑप्शन में यहाँ पे गलती हो गई है, लोहे के ऑक्सीकरण के कारण, ठीक ना, ऑक्सीडेशन ऑफ आयरन, लोहे के ऑक्सीकरण के कारण। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, काली मिट्टी के क्षेत्र में सर्व काली मिट्टी के क्षेत्र में सर्वाधिक क्षेत्र की मिट्टी का है। काली मिट्टी में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है? हमने बताया था उसमें तीन पार्ट बताए थे कि कोई गहरी काली मिट्टी, साधारण काली मिट्टी और छिछली काली मिट्टी। तो सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी बताया था वो पाई जाती है? साधारण गहरी काली मिट्टी, ठीक ना।
तो हमारा ऑप्शन क्या सही होगा? ऑप्शन बी सही होगा। चलिए देखते हैं काली मिट्टी की प्रकृति कैसी होती है, इसका नेचर कैसा होता है। तो काली मिट्टी का हमने बताया था कैसा होता है, seven point five to eight point five बताया था। तो इसका नेचर कैसा हो जाएगा? इसका नेचर हो जाएगा बेसिक, यानी कि क्षारीय। तो सही ऑप्शन क्या होगा? Option B. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये कुछ इसमें से जो क्वेश्चन हम बता रहे हैं ये क्वेश्चन पहले भी आए हुए हैं, ठीक ना, ध्यान रखिए इसमें कुछ क्वेश्चन पहले आए हुए हैं और कुछ क्वेश्चन उससे इंपॉर्टेंट और हैं। मध्य प्रदेश में काली मिट्टी सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? तो काली मिट्टी हमने बताया था कहाँ पाई जाती है, वो दक्कन ट्रैप वाले एरिया में, ठीक। तो ऑप्शन दे रखा है मालवा का पठार, छत्तीसगढ़, नर्मदा घाटी अथवा बुंदेलखंड। तो दक्कन ट्रैप वाला एरिया कौन सा था? वो मालवा का पठार क्षेत्र था। तो सबसे ज़्यादा काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है? मालवा पठार क्षेत्र में। हमारा सही ऑप्शन क्या होगा? Option A. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। काली मिट्टी का काला रंग किस कारण होता है? काला रंग किस कारण होता है? ऑप्शन दे रखा है चूने के कारण, लोहे के कारण, कार्बन के कारण, नन ऑफ the above, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो काली मिट्टी का काला रंग था हमने बताया था किसके कारण होता है? वह लोहे के कारण होता है। लोहे के कारण होने का ऑप्शन बी सही होगा। क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लाल पीली मिट्टी का पीला रंग, अभी हमने तो उस टाइम पूछा था कि लाल रंग किसके कारण होता है, ठीक ना, तो आयरन के ऑक्सी ऑक्सीकरण के कारण होता है। अब पूछ रहा है लाल पीली मिट्टी का पीला रंग, पीला रंग किस वजह से होता है, ठीक ना, तो फेरिक ऑक्साइड के कारण, लोहे के ऑक्सीकरण के कारण, फास्फोरस की अधिकता के कारण या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो लाल लाल रंग किसके कारण होता था? लोहे के ऑक्सीकरण के कारण लाल रंग, और जो पीला रंग होता है वो किसके कारण होता है? फेरिक ऑक्साइड के कारण होता है उसका येलो कलर। क्लियर। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, फेरिक ऑक्साइड की वजह से इसका पीला रंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल पीली मिट्टी मध्य प्रदेश के किस पठार में पाई जाती है? लाल पीली मिट्टी किस पठार में पाई जाती है? मालवा पठार में, बघेलखंड में, बुंदेलखंड अथवा नर्मदा सोन घाटी में। तो हमने बताया था कि जो लाल पीली मिट्टी है वह मध्य प्रदेश के बघेलखंड क्षेत्र में पाई जाती है। क्लियर। तो ऑप्शन सही होगा बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस मिट्टी में बालू की कमी होती है? बालू की कमी किस मिट्टी में होती है? काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लाल पीली मिट्टी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बालू सिलिका की कमी किसमें होती है? वो होती है काली मिट्टी में। क्लियर, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी मिट्टी ज़्यादा उपजाऊ है? सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी कौन सी होती है? काली मिट्टी, कछारी मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी या फिर उपरोक्त में से सभी। तो हमने बताया था कि सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी कौन सी होती है? जलोढ़ मिट्टी होती है। क्लियर, कौन सी मिट्टी सबसे ज़्यादा उपजाऊ होती है? जलोढ़ मिट्टी।
तो सही ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन सी, जलोढ़ मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में 47 परसेंट भाग पर कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो 47 पे कौन सी मिट्टी पाई जाती है? सब मिट्टी पाई जाती है काली मिट्टी। ऑप्शन डी सही होगा। इसके अलावा बताया था लाल पीली मिट्टी लगभग तैंतीस परसेंट भागों में पाई जाती है। जलोढ़ मिट्टी लगभग तीन प्रतिशत भागों में पाई जाती है। मिश्रित मिट्टी बहुत ही अल्प मात्रा में पाई जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी, काली मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मालवा पठार में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? मालवा के पठार में, मालवा पठार में हमने बताया था किससे बना हुआ है, वो बना हुआ है किस क्षेत्र में आता है? वो दक्कन प्लेट्यू वाले एरिया में आता है। ठीक, दक्कन प्लेट्यू में आता है। तो किस मिट्टी से बनी होगी वो? लावा मिट्टी से बनी होगी। लावा मिट्टी होगी तो कौन सी मिट्टी कहलाएगी वो? काली मिट्टी कहलाएगी। क्लियर? तो सही ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन डी सही ऑप्शन है। जलोढ़ मिट्टी किस प्रकार के फसल के लिए उपयुक्त होती है? जलोढ़ मिट्टी, ठीक, गन्ना के लिए, गेहूं के लिए, कपास के लिए अथवा उपरोक्त सभी। तो हम बता दें कि जो जलोढ़ मिट्टी होती है वह इन सभी फसल के लिए उपयुक्त होती है, गन्ना की खेती के लिए भी, गेहूं के लिए भी और कपास के लिए भी। ओके, सही ऑप्शन हमारा क्या होगा यहाँ पे answer? Option D. Next question है, लावा से बनी मिट्टी किस प्रकार की होती है? लावा से बनी मिट्टी, तो जो लावा से बनी मिट्टी होगी वो कैसी मिट्टी होगी? वो काली मिट्टी होगी। क्लियर? तो हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए काली मिट्टी। काली मिट्टी का निर्माण किस चट्टान से हुआ है? काली मिट्टी का निर्माण किस चट्टान से हुआ है? ऑप्शन दे रखा है बसाल्ट, रूपांतरित, अवसादी अथवा इनमें से कोई नहीं। तो काली मिट्टी का जो निर्माण हुआ है वह होता है किससे? बेसाल्ट रॉक से। हमने बताया था क्योंकि लावा मिट्टी से बनी होती है, तो ऑप्शन ए बेसाल्ट चट्टान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में रेगुर किस मिट्टी को कहा जाता है? रेगुर किस मिट्टी को कहा जाता है? तो हमने बताया था ह्यूमस अथवा रेगुर किस मिट्टी कहा जाता है? काली मिट्टी को कहा जाता है। ऑप्शन दे रखा है जलोढ़ मिट्टी, मिश्रित मिट्टी, लाल पीली मिट्टी अथवा काली मिट्टी। तो रेगुर किस मिट्टी कहा जाएगा? रेगुर कहा जाता है काली मिट्टी का। ऑप्शन होगा हमारा डी। ये क्वेश्चन हम पटवारी परीक्षा में आया हुआ है। ठीक, तो ये थी हमारी आज की क्लास। आई होप कि आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। हमने पहले इसके बारे में मिट्टी के बारे में बताया, किस क्षेत्र में पाई जाती है, कितना परसेंटेज है, उसका पीएच वैल्यू कितना होता है। ठीक है, पीएच वैल्यू से क्वेश्चन पूछ सकता है, उसको आप लोग ध्यान रखिएगा। पीएच वैल्यू किस एरिया में पाई जाती है, कौन सी मिट्टी, और कितना परसेंटेज पाया जाता है। ये तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं परीक्षा की दृष्टि से। ठीक है, पहले क्वेश्चन आए हुए हैं। ठीक, तो आई होप कि ये चीज़ें क्लियर हुई होंगी। मिलते हैं अगली क्लास में फिर नए वीडियो के साथ में। Okay, thank you.